आप लोगों का रिजल्ट कितने बज़े आ सकता है इसके बारे में चर्चा करेंगे हम आपको बताने वाले हैं और आज मैं बता दूं BTP वोड की मीटिंग हो रही है उसमें हो सकता है कि आज ही आपका रिजल्ट डेक्लियर हो जाए लेकिन कंफर्म नहीं कह सकते आज से लेकर 15 अपराइल तक रिजल्ट कभी भी अनौंस हो सकता है इस सारे चीज़े है ठीक है अब सबसे पहले उन सभी विध्यारतियों का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्हों ने मुझे विस्ट किया तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का जो बच्चे विस्ट करना चाहते कमें बॉक्स में हैपी वर्डे लिख देंगे क्योंकि आज मेरा है ठीक है इस सारी चीजें आप लोग चेकाउट कर सकते हो रिजल्ट के बारे में हम चर्चा करेंगे बहुत सारे बच्चों ने किया अज मेरा वर्ट्ट्टी है सभी के लिए बहुत-बहुत धन्वाद मेरी और से आप लोगों का result बच्चो बारे में हम बात करेंगे result आप लोगों का आज आएगा तो कितने बज़े आ सकता है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे सबहुत बहुत बहुत धन्वा जिन्हों ने happy देख सको अपने रिजल्ट सबसे पहले बाद में बच्चे नहीं पाते हैं तेकि जावद मुस्पाजी ने ट्यूट के माध्यम से जानकारी दिये तीन मिनट पहले अभी जावद मुस्पाजी ने वेरी फैड अकाउंड है इनका आप जानते होगे इनको नहीं जानते हो तो बता दूँ सारी जानकारी जावद सर जेते हैं वो 100% सही होती है इन्होंने बताया आभी तीन मट पहले ट्यूट करके माध्यम से कि जावेद सर ने बोला है पॉलिटेक्निक स्ट्वेंट्स को जानकारी दे चुका हूँ कि दस तारीक से लेकर पंदरा अप्रैल तक उनका बिसम स्मिश्टर का प्रज़ाम आना है अगर कोई बदलाब होगा तो आप सबको अलग मतलब आप सबको सूचना दूँगा और कोई अलग अलग जवाब दे पाना मुश्किल यहां पर है जावेद सर के नुसार कहने का मतलब यह है जावेद मुश्पपा सर ने ऐसा बोला है कि देखिए अगर पहले उनका नुसार तो वही कि आज यानि दस तारीक को चांस है कि रिजल्ट आज है आज अगर नहीं आता तो वह यह आएगा लगो दो तीन बज़े के सम्टिंग रिजल्ट आएगा अगर आया आज दो क्योंकि साम कोई लोग जारी करते हैं साम दो तीन चार पांस भी हो सकता है है इन्हों देखो बोला है कि 10 अप्रैल से लेकर 15 अप्रैल तक आपका रिजल्ट आ जाएगा मा लोगों पर बदलाब होता है नहीं आ पाता है तो हम आपको सूचित करेंगे जावर सर्वी सूचित करेंगे यहाँ पर आप यह भी चेक आउट कर सकते हो इस सारी चीज़े बच्चों निकल के आएं थी आपसे सबसे पहले आपको रिजल्ट की जानकारी टेलीग्राम पर देदेंगे वहले ही वीडियो नहीं बन पाए लेकर टेलीग्राम पर हम आपको देदेंगे